बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपके साथ आज का जो डॉलर का और riyal का exchange rate है और मुख्तलिफ बैंकों के हिसाब से करेंसी रेट आप बोल रहे हैं वो शेयर कर दूंगा मैं। अच्छा, इसमें आज डॉलर रेट के पहले, डॉलर के मुतल्लिक ही पहले बात कर लेंगे, जो कि आपको रेट साथ में दिखा रहा हूँ मैं। दो सौ सतासठ रुपये एट्टी थ्री पैसे से कल की, कल था और आज देख लीजिए दो सौ सिक्सटी एट रुपये एट्टी सेवन तकरीबन या एटी नाइन इतना हो चुका है, यानी कि कल की निस्बत एक रुपये मज़ीद ऊपर गया है आज। कल एक रुपये सत्तर पैसे कम हुआ था और एक भाई ने कल riyal भेज भी दी और मुझे बोल रहा था शायद कि इकसठ बासठ हो गया है, तो ऐसा नहीं था, मैंने उसको कल भेजा था, तूने भेजने हैं तो कल भी उसको बोला था कि तूने भेजने हैं तो भेज ले, वरना जो riyal का Rate है ना ये मज़ीद ऊपर ही जाएगा, कम नहीं होगा। ठीक है जी, तो आज के रेट के मुतल्लिक भी आपको riyal rate के मुतल्लिक भी बता देता हूँ मैं। और वो है जी, पहले हम exchange rate देख लेते हैं, जो कि देख लें बहत्तर के करीब पहुंच चुका है, यानी कि इकहत्तर रुपये पैंसठ पैसे ये पाकिस्तानी है। एंड इंडिया की बात करें तो आपको इक्कीस रुपये चौबीस पैसे, और बांग्लादेशी टके की बात करें तो आपको अट्ठाईस टके इकतालीस पैसे आज का रेट मिल जाएगा। मुख्तलिफ बैंकों के हिसाब से अब ये आपको बता देता हूँ मैं। सबसे पहले आज बात करेंगे A N B tele money bank की, इनका रेट आज का सत्तर रुपये तेईस पैसे हो चुका है और पंद्रह एंड सत्रह riyal इनकी फ़ीस होती है, यानी कि बैंकों में भी सत्तर प्लस में जा चुका है, बहत्तर के करीब पहुंचने, बहत्तर, बहत्तर के करीब बढ़ रहा है। आप यही बोल रहे हैं, आने वाले एक दिन में हो जाए, दो दिन में हो जाए, बहत्तर रेट हो जाएगा जी। बहरहाल अगर मनीग्राम की बात करें तो सत्तर रुपये उनहत्तर पैसे आज का रेट, तेईस riyal फीस होती है। वेस्टर्न यूनियन की बात करें आपको सत्तर रुपये चौंसठ पैसे आज का रेट मिल जाएगा, तेईस riyal इनकी भी फीस होती है। अगर राजी बैंक यानी तहवील राजी की बात करें तो आपको सत्तर रुपये दस पैसे, सॉरी सत्तर, पूरा सत्तर रुपये रेट मिलेगा और इनकी भी दस सत्रह एंड पच्चीस riyal फीस होती है। अच्छा, फीस कुछ भाई बोलते हैं इसमें भाई ये वैट टैक्स होता है, यानी कि आप Saudi Arabia से रकम भेज रहे हैं तो उस सूरत में आपको ये टैक्स देना पड़ेगा। ये मुख्तलिफ बैंकों के हिसाब से फ़ीस होती है, जिनकी दस सत्रह एंड पच्चीस riyal मुख्तलिफ फ़ीस होती है। अच्छा, एस टी सी पे की बात करें तो आपको सत्तर रुपये बयालीस पैसे रेट मिलेगा आज का और सत्रह riyal इनकी भी फीस है। अगर बैंक जजीरा यानी कि फौरी बैंक की बात करें तो आपको सत्तर रुपये पैंसठ पैसे आज का रेट इनका मिलेगा, दस एंड सत्रह riyal इनकी भी फीस होती है। अगर इंजाज बैंक की बात करते हैं तो आपको सत्तर रुपये नौ पैसे आज का रेट मिल जाएगा, दस सत्रह एंड पच्चीस riyal फीस के साथ है। और अगर क्विक पे की बात करें तो आपको सत्तर रुपये चौबीस पैसे आज का रेट मिल जाएगा, दस सत्रह riyal फीस के साथ है। यानी कि बैंकों में इस वक्त सत्तर रुपये प्लस में रेट जा चुका है, आने वाले दो दिन में तीन दिन में ये मज़ीद बहत्तर के ऊपर चला जाएगा।